Hello everyone, I hope कि आप लोग बहुत अच्छोंगे गैस कि आप YouTube पर वीडियो बनाते हैं अगर हाँ तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए इस वीडियो में मैं आपको बताओं कि आप कैसे अवाइट कर सकते हैं copyright strike को जैसे कि अगर आप वीडियो बनाते रहते हैं और आपके पास एक copyright strike आ जाती है तो आप tension में चले जाते हैं मैं समझ सकता हूँ को कि YouTube पर work करना बहुत ही hard है और हम लोग hard work बहुत करते हैं उसके बाद अगर copyright आती है तो हम लोगों को बहुत problems होती है और हमारा चैनल भी टाउन में जाता है तो guys copyright strike से बचना कैसे है simple सा funda है guys हमें कभी भी किसी का भी content use नहीं करना है जैसे कि ये आज मैं वीडियो बना रहा हूँ ये मेरा content है अगर आप ये वीडियो अपने चैनल पर डालेंगे तो मेरे पास एक option होता है मैं वहाँ पर click करके check कर सकता हूँ कि कौन मेरे वीडियो को use कर रहा है और मैं वहाँ पर आपको दे सकता हूँ copyright strike तो यही होता है guys हम लोग क्या करते हैं किसी का भी content उठाकर अगर अपने चैनल पर डाल रहे हैं हम उन guideline के against work करेंगे YouTube पर तो YouTube हम पर work करने लगेगा अब हमेशा यह याद रगो कि YouTube आप पर work ना करे अगर आपको copyright strike सब समझनी कि क्या होती है कौन सी होती है और भी जो community guideline strike है और जो strike होती है वो क्या होती है तो उसके लिए मैंने एक playlist बनाई है जिसका link में in description box में लिए 30-30 seconds से video है सारी मैंने guideline वहाँ पर cover की होई है monetization policy क्या होती है यह सारी चीछ है इससे कि आपको कभी भी channel demonetize ना हो तो आप वो वीडियो देख सकते हैं link description box में लिए है तो आपको बस यहाँ पर कर copyright की फंडे की बात करी जाए तो simple सा यह है कि आप अपना खुद का original content बनाओ कभी कोई copyright नहीं आएगी और अच्छे से YouTube पर बत करते हो जैसे मैं कर रहा हूं गाइस मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में आज की वीडियो में इतना